हमारे फार्म हाउस में आपका स्वागत है यह पापा है हमारे घर के मुख्य किरदार ठीक है आंगन में आपका स्वागत है कुछ छोटे-छोटे ग्लिम्स आपको दिखाए जा रहे हैं और यह हमने थोड़ी ट्रेडिसन स्टाइल में सूथ करने का सोचा ग्रीन ड्री से काफ इस चूल्ह पे खाना पकाना पélior से कि छोटी सी जिलक आगे का जो जलक है यह नहीं ट्रेम्टी से वही है ग्रीन अबीजuğ से gemaakt यह अच्छा लग्राईन और एगणटेंस फाला अब यह हमारा एंट्रेंस है प्रोपर जिसे दर्वाजा बोला जाता था पहले के टोंट में जो मेरी दादा जी थे वह यहीं पर बैठा करते थे दर्वाजा था यह हमारा आंगन है यह चारों तरफ जो आप देख रहों आंगन बेसिकली उस बीच वाली एरिया को बोला जाता है और यह वर लिए रही किचन होते हैं और यहांपर काफी फैमिली इस उनके रिक्वाइड होता है तो यही है थोड़ा मॉडर्न हो गया है पहले ऐसा नहीं हुआ करता था राइट मास्रा बैड्रूम में आपका स्वागत है तो यह इस घर का बेड्रूम है जहां मेरे पापा और मामी अ कि न हम आपना जो है इंटाइर डेयिस पैंड होग देख सकता हूँ थोरा से मॉढ़न टैची देने की कोशिष करी है तीक तो वो टाइम रहा नहीं जो हम पूराने स्टाइल मेरे तो मॉढ़ने टार्शेस जरूर करिए है अकला जो क्लेम्स है यह हमारे ऊपर से मैंने चत पे से अपना इंटरेंस वगर और गार्डेन वगर जो दिखा रहा था वो दिखाया और जब कैमरे को भी मैं टर्न करने वाला हूं तो अब यह दरवाजा और यह आंगन और यह घर मिला के जो चत है बिसिकली वह पूरा देख सकते हैं यह चोटा सा ग्लेम्स बस मैंने शूट कर अपने गार्डन का काफी लाइवली सा लग रहा था तो मैंने बस सूट कर लिया और गावाली फिलिंग अभी भी आपको पूरी मिलेगी अब छोटी से ट्रैक्टर राइट जो मैंने ली थी उसके एक छोटा सा ग्लेम्स सब्सक्राइब होते रहता है तो मैं थो डड़ भी रहा था अगली जो ग्लेम्स है यह जो मम्मी है वो स्वीट बना रही है तो यह एक ट्रदिशनल स्टाइल है बीवी स्वीट बनाने का और फाइनली गाणयों को फीट करते वे यह करना चाहिए यह मेरे चाचा जी की घर पहे गाएं और इनकी सेवा जरूर करना चाहिए जब भी मौका मिले जरूर क्या करो और लास्ट सीन की तरफ चलते वे पिजासरी जहां आपना इंटायर डे बिताते हैं थैंक्यू फार वाचिंग अभी कुल